साफ साफ बोल, तू क्लिप डिलीट करता है कि नहीं?
नहीं तो क्या कर लेगा तू?
राज का मर्डर किसने किया मैं पूछ रहा हूं तुमसे। मर्डर है तू।
ये कहानी एक ऐसे लड़के और लड़की की है जिन्होंने हौसलों को पर देने की ठानी थी, जो मंजिल के आगे उम्मीद तलाशने निकले थे।
ओ बलराज, अरे हमारा बेटा बॉक्सिंग टीम में सिलेक्ट हो गया।
प्रधान जी बहुत बहुत मुबारक हो जी प्रधान जी।
लो मीठा खाओ भाई, मीठा खाओ, आप भी खाओ। अरे तू भी खा भाई, तू भी खा, आप भी ले, आप भी ले। अब तो गांव का नाम पूरे देश में रोशन होगा और देश का नाम पूरी दुनिया में रोशन होगा।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, शहर का माहौल बहुत खराब है।
नहीं मम्मी, मुझे पढ़ना है और आप लोगों का नाम रोशन करना है। मॉल तो खुद से बनता है।
वो सब तो ठीक है, लेकिन तेरे पापा ना मानेंगे।
माँ, आप पापा को समझाओ, क्या आप लोगों को मुझ पर भरोसा नहीं है?
बेटा, न्यूज़ चैनल पर रोज रोज ऐसी खबरें सुनने के लिए मिलती हैं कि जी घबराता है।
अरे मम्मी, लड़कियां बाहर जाके पढ़ती हैं और डॉक्टर इंजीनियर बनती हैं।
अच्छा ठीक है, तू नाश्ता तो कर। देख बेटा, अपना ध्यान रखना और समय पर फोन करते रहना।
माँ, आप फिक्र मत करो, मैं फ़ोन करती रहूँगी और आप अपना ध्यान रखना।
वक्त कब कहाँ लिए जाए किसी को नहीं पता होता। एक हादसा हमारी जिंदगी को कहाँ से कहाँ ले जा सकता है, इसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता।
काव्या ग्रेटर नोएडा के एक कॉलेज में फैशन डिजाइनिंग में एडमिशन लेती है तो राज बॉक्सिंग के एक मैच में चोटिल हो जाता है और डॉक्टर उसे छह महीने का बेड रेस्ट बताते हैं, जिसके बाद राज घर चला जाता है।
हेलो। हेलो, बस ठीक हूँ यार, घर पर हूँ।
और क्या हाल है भाई?
डॉक्टर ने छः महीने का बेड रेस्ट बताया। टाइम पास नहीं होता, सारा दिन घर में पड़ा रहता हूँ। कुछ काम हो तो बता।
जिम में ट्रेनर का काम करेगा?
हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं यार, मेरा टाइम स्पेंड हो जाएगा।
चल ठीक है, मैं तुझे कॉल करके बताता हूँ अभी।
मैं वेट करूँगा तेरे कॉल की। ओके
ओके।
चल।
और राज फिर जिम ट्रेनर के तौर पर जिम में काम करने लगता है। राज लड़कों और लड़कियों को ट्रेनिंग देना शुरू कर देता है।
Yes, come on. Four. जी बताइए।
मुझे जिम ज्वाइन करना है।
ओके,
मैं कितने टाइम में फिट हो जाऊंगी?
जितना टाइम आप देंगी, क्योंकि मेहनत आपको करनी है और ट्रेन मुझे। आप एक काम कर सकते हैं, आप कल से आइए, आपकी ट्रेनिंग कल से शुरू करते हैं।
ठीक है, मैं सिक्स ओ क्लॉक आती हूँ।
ठीक है, डन।
राज बेचैन होकर बार बार घड़ी की तरफ देखता है और मन ही मन सोचता है कि अभी तक वो आई नहीं।
One, two, three.
Good evening sir.
Good evening. आ गई आप? आप एक काम करो, आप जाके चेंज करो।
Okay.
Okay. Yeah, keep doing. Eight, nine.
राज पहली नजर में ही काव्या को दिल दे बैठा।
सर मैं थोड़ी टायर्ड हो चुकी हूँ।
क्या हुआ, इतने में ही थक गई? कुछ चाहिए?
नहीं नहीं नहीं।
जूस एंड ऑल? ठीक है।
हाँ ओके, मैं कल आती हूँ।
ठीक है, ओके।
ओके
और एक वक्त ऐसा आ गया कि राज जिम में सिर्फ काव्या का इंतजार करने लगा। राज का प्यार दिन ब दिन काव्या के प्यार में उतरा जा रहा था, लेकिन काव्या राज के प्यार से अनजान थी।
सर बस अब बहुत थक गई हूँ।
इतनी जल्दी थक जाओगी तो बॉडी कैसे बनाओगी?
सर मैं एनर्जी बढ़ाऊंगी थोड़ी सी अपनी, धीरे धीरे।
तुम्हें उसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी।
सर मुझे फिट बॉडी चाहिए, परफेक्ट।
बन जाएगी, मैं हूं ना।
अब मैं चलूँ,
रुक जाओ थोड़ी देर।
लेट हो जाऊंगी मैं।
ठीक है।
गांव की गलियों से निकलकर शहर के चौराहों पर एक तरफ काव्या अपनी मंजिल तलाश रही थी तो दूसरी तरफ राज अपना नाम आसमान पर लिखना चाहता था। और इस तरह ख्वाबों का कारवां Ishq की झील में उतर जाता है।
ट्रेनिंग के दौरान राज और काव्या की नजदीकियां बढ़ती जा रही थीं और दोनों एक दूसरे के बेहद करीब आ चुके थे। अब काव्या के दिल में भी राज के लिए जगह बनने लगी। धीरे धीरे घड़ी की सुइयां छह बजे के करीब आती हैं और राज का दिल धक धक करने लगता है।
Hi sir.
Kavya, आज लेग्स की एक्सरसाइज करनी है, चलो let's go.
ओके।
Kavya राज के इरादों से बिल्कुल अनजान थी। वो Ishq के खुले आसमान में राज के साथ उड़ रही थी, तो राज भी काव्या को किसी भी सूरत में खोना नहीं चाहता था और अपने प्यार को पाने के लिए राज किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार था।
Um, सर आज इतना ही, आ, सात बज चुके हैं,
चलो आज मैं तुम्हें अपने हाथों से बनी कॉफी पिलाता हूँ।
लेट हो जाऊंगी फिर मैं।
मैं छोड़ दूंगा।
um, सर आज इतना ही, आ, सात बज चुके हैं,
चलो आज मैं तुम्हें अपने हाथों से बनी कॉफी पिलाता हूँ।
लेट हो जाऊंगी फिर मैं।
आओ काव्या, कम इनसाइड।
तुम्हारा फ्लैट बाकी बहुत अच्छा है।
हम्म, बस यही है सब मेरे पास। और बताइए काव्या जी।
बस सर मैं ठीक हूँ।
अभी भी सर? सर नहीं, राज।
ओके राज
काव्या, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता था बड़े दिनों से।
बोलो।
मुझे लगता है, I think I think I love you. Really love. You love me, Kavya?
राज
हाँ हाँ,
अजीब लग रहा है, I mean कुछ अच्छा नहीं लग रहा।
तुम एक काम करो, तुम वॉशरूम में जाके चेंज कर लो, ठीक है?
हाँ हाँ ठीक है, या श्योर।
Kavya ready?
हाँ।
चलो चले फिर, let's go.
अनजान पहचान से शुरू हुआ राज और काव्या की मुलाकातों का ये सिलसिला दिनों दिन दोनों को करीब लाता गया, लेकिन प्यार का ये किस्सा अपनी मुकम्मल कहानी नहीं लिख सका।
आ गई मैडम?
हम्म
क्या हुआ,
कुछ नहीं,
मूड क्यों खराब हुआ?
ऐसे ही कुछ नहीं,
चलो बाहर चलते हैं, घूम के आते हैं।
मेरा मन नहीं। देखो, उस दिन जो भी कुछ हुआ उसे भूल जाओ, और वैसे भी तुमने कुछ अच्छा नहीं किया मेरे साथ।
क्यों, क्या गलत हुआ है यार? तो मेरी बात, बाहर चलते हैं, सब ठीक हो जाएगा।
मुझे नहीं जाना। हंस क्यों रहे हो?
फिल्म बड़ी अच्छी बनी है,
कौन सी फिल्म?
देखो। बढ़िया
तुमने एम एम एस बनाया है? डिलीट करो यार इसे, प्लीज इसे डिलीट कर दो, प्लीज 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 इसे डिलीट करो। तुम तुम पागल हो क्या? तुम मैं कितना अच्छा मानती थी
मैं अच्छा हूँ।
यार, प्लीज इसे डिलीट कर दो प्लीज।
कर दूंगा कर दूंगा, बस फ्लैट पे आ जाओ, सारी बातें वहीं हो जाएंगी।
राज काव्या को बुलाने के लिए फोन करता है, लेकिन काव्या फोन नहीं उठाती है। राज काव्या को मैसेज डालता है और फिर काव्या को फोन करता है, और जब काव्या राज का फोन नहीं उठाती तो राज अब काव्या को ब्लैकमेल करने लगा। काव्या को एम एम एस क्लिप भेजता है, जिसे देखकर काव्या पागल हो जाती है।
हेलो, कौन?
नहीं बोल रहे हो?
हाँ मैं नहीं बोल रहा हूँ, आप कौन?
नहीं, मैं काव्या बोल रही हूँ।
ओहो काव्या, क्या तुम तो भूल ही गई, बड़े शहर जाकर बढ़िया जिंदगी जी रही हो।
नहीं नहीं, मैं भूली नहीं हूँ। आप बताओ कैसे हो?
मैं बढ़िया हूँ, तुम बताओ।
बस नहीं, एक यार प्रॉब्लम में फंस चुकी हूँ मैं, बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो चुकी है। क्या तुम मदद कर सकते हो?
अरे हुआ क्या है ये बताओ।
राज और मैं रूम में गए हुए थे और
एक काम करते हैं, कल मिलते हैं, मैं हूं ना।
अगले ही दिन काव्या नईम से मिलती है। नईम काव्या को एक पिस्टल देता है। नईम और काव्या मिलकर राज के कत्ल की गहरी साजिश रचते हैं।
आज से तुम्हारा सब रोना धोना खत्म,
बहुत बनाता हुआ है वापस।
अब ऊपर जाके एम एम एस बनाएगा,
मानो किसी राइटर ने फिल्म की स्क्रिप्ट लिखी हो। नईम काव्या का फोन अपने ड्राइवर को देता है, जो काव्या का फोन लेकर इधर उधर घूमता है, जिससे काव्या की लोकेशन का पता न चल सके।
ठीक है? चलो।
अरे काव्या मैडम, तुम यहाँ कैसे?
कुछ नहीं, वो क्लिप डिलीट करो।
क्लिप? कौन सी क्लिप?
हाँ वही क्लिप डिलीट करो उसे।
मैं किसी क्लिप को नहीं जानता।
साफ साफ बोल, तू क्लिप डिलीट करता है कि नहीं?
नहीं तो क्या कर लेगा तू? जब मन होगा तब डिलीट कर दूंगा।
जब कत्ल के दो दिन बाद भी राज का फोन नहीं लगा तो उसके घर वाले परेशान हो गए। जिम मालिक राजेश और राज का दोस्त राज के फ्लैट पर पहुंचते हैं। राज के फ्लैट की चाबी जिम मालिक राजेश के पास भी थी।
ये ये, ये क्या हो गया राजेश भाई? पुलिस को कॉल करो, पुलिस पुलिस को कॉल करो जल्दी, पुलिस।
क्या देखा आपने यहाँ पे?
जब हम सर आए तो, तो हमने देखा यहाँ पे लाश पड़ी।
पुलिस ने सबसे पहले राज के करीबियों से पूछताछ की, जिसमें पता चला कि राज के सबसे करीबी एक लड़की रहती थी।
काव्या और इमरान ने राज का कत्ल कुछ इस तरह किया जिसकी गुत्थी सुलझाने में पुलिस के भी पसीने छूट गए। फिर पुलिस ने बिछाया कातिलों को पकड़ने का जाल।
जिम मालिक राजेश ने पुलिस को काव्या की फोटो दी। पुलिस ने काव्या की फोटो सोसाइटी में रह रहे लोगों को दिखाकर पूछताछ की।
हाँ जी, क्या नाम है तुम्हारा? हम्म, राज को कब से जानते हो? हाँ भाई, क्या नाम है तेरा?
Sir Yogesh.
Yogesh. राज को जानता है?
यस सर, ट्रेनर थे हमारे यहाँ।
और कुछ?
नहीं सर, और कुछ तो नहीं। चक्कर सर।
अबे बोल, बोलता क्यों नहीं तू?
सर मैंने काव्या नाम की एक लड़की के साथ देखा था उन्हें अक्सर आते जाते हुए।
हम्म, अब आया ना रास्ते पे।
धीरे धीरे पुलिस काव्या के कॉलेज पहुंच गई, जहां से उसे काव्या का पता मिला और पुलिस ने काव्या को गिरफ्तार कर लिया।
किसने मर्डर किया उसका? तू सुन रही है मैं तेरे से बात कर रहा हूं?
नहीं, मैंने मैंने कुछ नहीं किया।
किसने किया?
मुझे नहीं पता, मैंने नहीं किया,
राज का मर्डर किसने किया मैं पूछ रहा हूं तुमसे।
मैंने नहीं किया। बता रही हूँ, बता।
पुलिस ने काव्या से सूरजपुर थाने में पूछताछ की, जिसमें उसने इमरान और उसके ड्राइवर का नाम कबूला।
मेरा एक दोस्त था बस,
कौन दोस्त था? नाम बोलेगी कुछ?
नईम नाम है उसका।
नहीं, अब बोली ना, अब उगला तेरे मुंह से निकला कुछ। और बताओ कौन था तेरे साथ?
पुलिस ने I P C धारा तीन सौ दो, चौंतीस और एक सौ बीस बी के तहत केस दर्ज कर तीनों को जेल भेज दिया।
तो हम आपसे यही अपील करते हैं कि अपने आसपास के लोगों से सचेत रहें, ऐसी घटनाओं से दूर रहें और ऐसे किसी शख्स के झांसे में ना आएं। अगले हफ्ते फिर होगी मुलाकात Crime Files Pyar, Ishq aur Gunaah सीजन वन की एक और कड़ी के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय Hindustan.